तो चलिए फ्रेंड्स सीखते हैं कि दो अंकों वाली संख्याओं का गुना एक लाइन में कैसा निकाला जाता है। तो फ्रेंड्स एक फॉर्मेट है, आपको उसको याद रखना होगा। वो फॉर्मेट है देखिए कुछ इस प्रकार से। आपको पहले क्या करना है, जो लास्ट वाला डिजिट है फ्रेंड्स उनका पहले आपको मल्टीप्लाई करना है, जैसे कि आप यहाँ देख पा रहे होंगे। फिर उसके बाद क्या करना है, क्रॉस मल्टीप्लाई करना है, फिर उसके बाद में इनका और इनका मल्टीप्लाई करना है फ्रेंड्स। तो हम चलिए स्टार्ट करते हैं। पहले छः सात बयालीस हो जाएगा, तो बयालीस का दो आ जाएगा फ्रेंड्स। फिर आपके पास में शेष चार बच जाएगा। फिर क्या करना है फ्रेंड्स, क्रॉस में मल्टीप्लाई, तो सात आठ छप्पन हो जाएगा और छः तीन अठारह। तो फ्रेंड्स सबको ऐड करके लिख देना है। ऊपर में देख सकते हैं आपको सभी मैं ऐड कर रहा हूँ, छप्पन और ये छः दूनी बारह छः तीन अठारह। जब आप सभी को ऐड करेंगे फ्रेंड्स तो आपके सामने छप्पन और चार साठ, साठ और अठारह अठहत्तर हो जाएगा फ्रेंड्स। फिर अठहत्तर अठहत्तर जो आपके सामने निकल के आया उसमें से आठ यहाँ लिख देंगे। फिर आपके सामने फ्रेंड्स सात आपके पास में बच गया। फिर ये सात को आप कब लिखेंगे, देखिए जब आठ और तीन का मल्टीप्लाई करेंगे तो आठ तीन चौबीस होता है, चौबीस में सात जोड़ेंगे फ्रेंड्स तो आपके सामने इकतीस आ जाएगा। देखिए फ्रेंड्स कितने आपने मतलब कितने कम समय में छियासी और सैंतीस का गुना किया। नहीं तो फ्रेंड्स आप क्या करते, पहले सात का गुना करते, फिर तीन का गुना करते, फिर जोड़ते और फिर आंसर निकालते। मतलब कि तीन स्टेप में आप निकाल पाते फ्रेंड्स अगर से इस लॉजिक से जाते। चलिए आपकी तसल्ली के लिए फ्रेंड्स मैं एक उदाहरण लेना चाहूँगा, कोई भी ले सकते हैं, आपकी कलम है, आपकी साई है, आपका मन है। चलिए छप्पन और मैं ले लेता हूँ बहत्तर। तो फ्रेंड्स आपको बताया था कि पहले लास्ट वाले डिजिट का अपन गुना करेंगे तो छः दूनी बारह हो जाएगा यहाँ पर और आपके पास में एक शेष बच गया। फिर क्या करना है, क्रॉस में मल्टीप्लाई, तो पाँच दूनी दस और छः सात बयालीस। चलिए यहाँ पर सभी को जोड़ देते हैं, तो बयालीस और दस बावन, बावन और एक हो जाएगा तिरपन। तो तिरपन यहाँ पर आपका सभी को ऐड करने पे आ रहा है, को आप फ्रेंड्स यहाँ पर लिखना है। अब आपके पास में कितना बच गया, पाँच शेष बच गया। तो इस पाँच को कब ऐड करेंगे आप, जब इनका और इनका गुना होगा। तो पाँच सात पैंतीस, पैंतीस में जब फ्रेंड्स पाँच जोड़ेंगे तो आपके पास में मिल जाएगा चालीस। तो चालीस को सिंपल यहाँ पर लिख देंगे आप। तो फ्रेंड्स आपने देखा कि कुछ ही सेकेंड में, कुछ ही सेकेंड फ्रेंड्स आपने इसका आंसर निकाल लिया। फ्रेंड्स जितने टाइम में आप कैलकुलेटर में छप्पन दबाते, फिर इंटू करते, फिर सात दो दबाते, तो उससे कम टाइम में फ्रेंड्स आप उसका आंसर निकाल सकते हो। और प्रैक्टिस आपने अच्छे से कर ली फ्रेंड्स तो आप मन में भी निकाल सकते हैं किसी भी संख्याओं का गुना। तो फ्रेंड्स I hope friends आपको जो भी मैं ट्रिक बताया अच्छे से समझ में आ गई होगी। और ऐसी शानदार ट्रिक के लिए फ्रेंड्स इस चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए।